हेलो फ्रेंज, मैं अनामिका, मेरे कीज़ में आपसे भी काश्वागत है, फ्रेंज आज में वाइट शॉच की रेजबीने कराएं, इसे बनाना बहुत ही आजहान है, और इसे हम पर इसारे इडालियर रेज बना सकते हैं, तो फ्रेंज इस वीडियो को आप लाभी तर देखि है, गैस को हमें आन कर लेना है, और इसमें डालना है एक बड़ा चमस बटर, बटर को हमें हलका सा मिल्ट होने देना है, नहीं तो बटर अपना जल जाएगा, बटर अपना मिल्ट होने लगा है, अब हम इसमें डालेंगे मैडा, तो यहां पे हम दो बड़ा चमस मैडा दे अब देख सकते हैं, मैदा हमें जादा नहीं लेना है, मैदे को हम बटर के साथ अच्छे से से wordt करेंगे इस पे हम सल्ट पर हम गैस का ख्लेम एंबल श्रो कर लेंगेhã और आडाम से मैदे को मैदे को सिंखेंगे मैदा जलना नहीं चाहिए, बटर के साथ अच्छे से पकाना है, इसे आप देख सकते हैं कितनी बढ़ियां आपने बटर में मैदा पकते हुए दीख रहा है, तो ख्यान रहें, इसे कंटिन्यू चलाते रहना है, और अच्छे से खुष्भू आने तक पका लेना है, आप मैदे के साथ सीपक भी नहीं रहा है, तो इस स्टेज पे आप समझ सकते हैं कि अपनी मैदा जो है, अच्छे से भून चुकी है, इसका कलर हमें चेंज नहीं होने देना है, अब इस स्टेज पे हम डालेंगे दूध, तो यहाँ पे हमने 700 ग्राम दूध लिया है, बटर में ह हम थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे, जल्दी जल्दी एस्टेज प्ला से चलाएंगे, इसमें लंस नहीं आनी चाहिए, वैसे तो मैदे में जब अपनी बटर भून जाती है, तो बिल्कुल इसमें लंस नहीं आता है, लेकिन फिर भी आप ध्यान से इसे दूध को डाल चलाते हुए और मीक्स करते रहे, हमने धीरे-धीरे करके अपने शाड़े दूध डाल चुके हैं, अब हम इसे चलाते हुए पकाएंगे, हमें चलाना है, चलाना नहीं बंद करना है, नहीं तो ये पेंदी में लग जाएगा, फिर तो वाइट सॉस अपनी जली-जली सी पाद में आने लगेगी, अब थोड़ा सा दूध बटा है, उसे भी हम इसमें डाल देंगे, और कंटियू चलाते रहेंगे, हमने साड़े दूध को डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया है, अब हम इसे फ्लेवर फुल बनाने के लिए क्या करेंगे, एक आपको ट्रीक बता र रखेंगे, तेजपत्ती के उपर से हम एक लॉंग लेंगे, और इसको ऐसे दबाते हुए पिरो देंगे, और इसे हम इस शौष में डाल देंगे, इससे बहुत बढ़ना अपना एक फ्लेवर आता है, अब बिलकुल इटालियन की तरह ये शौष को मैसूस करेंगे जब टे इसमें डाल दे रहे हैं, जब तक अपना शौष काड़ा होगा तब तक ही हम इसे डाल के पकाना है, बाद में हम इसे निकाल लेंगे, वाइट सबस को हमने 3 मिनद तक अच्छे से पका लिया है अब हम इसमें डालेंगे 1 चमज सिली फ्लेक्स 1 चमज लैक पेपर और श्वाद के वनुषार हम इसमें नमक डालेंगे अब पिर से इसे मिलाते हुए 1 मिनद तक अच्छे से पकाएंगे यानि कि दिल्कुल अपने शौष के consistency में आ जानी चाहिए ये दूध होड मैं देखेंगा होल तो अब देख सकते हैं कितनी बढ़िया अपनी वाइट शौष बनी है ये थोड़ी और ठीक होगी ठंधा होने पे लेकिन अभी गरम गरम में यही consistency चाहि तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया वाइट शौष बनके कयार होई है तो friends आपने देखिया वाइट शौष बनाना कितना आसान है और इसकी टेश्ट तो क्या कहना तो friends इस recipe को आप भी ज़रू try कीजिएगा और Italian dish बनाईएगा अकर आज की मेरी recipe आपको अच्छी लग झाल